Welcome to target Sarkari Naukri, मैं हूं इरशाद अली। इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के इस कोर्स में हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे एग्रीकल्चर ऑफ इंडिया, भारत में कृषि। और दूसरा टॉपिक है भारत में क्रांतियाँ, जैसे हरित क्रांति, श्वेत क्रांति। इन पर क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस तरह से बने हुए हैं कि भारत में हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है या श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है। एक और सवाल बनता है इसमें कि इनमें से कौन सी फसल रबी की है, इनमें से कौन सी फसल खरीफ की है। ऐसे बोया जाता है कि गेहूं किस मौसम में बोया जाता है या किस महीने में बोया जाता है। इस तरह के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में बन चुके हैं। और एक क्वेश्चन और आता है कि भारत में गेहूं का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है। तो इस तरह के सारे क्वेश्चंस देखेंगे सभी फसलों के लिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन ऑन कर लो ताकि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। प्लीज़ शेयर भी करिएगा वीडियो को और लाइक करना ना भूलें। साथ ही देखिए, मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, यहाँ पर तो इतनी ज़्यादा रेगुलर क्लासेस नहीं है यूट्यूब के ऊपर, लेकिन अनअकैडमी प्लस में आपको रेगुलर क्लासेस मिलेंगी। अगर आप सी टेट या UPTET या नेट इन सभी की तैयारी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी प्लस में ये क्लासेस होती हैं रेगुलरली डेली, कम से कम 10 से ज़्यादा, कम से कम 20 क्लासेस आपको डेली मिलती हैं, लाइव क्लासेस। तो इन लाइव क्लासेस में आप अपनी मनपसंद के एडुकेटर से पढ़ सकते हैं, चाहे सी टेट के लिए, चाहे UPTET के लिए, चाहे नेट के लिए। तो यहाँ आप सब्सक्रिप्शन लेके 1 ईयर का, 3 मंथ्स का, 6 मंथ्स का, जो आपको पसंद लगे, या ट्रायल के तौर पर आप 1 मंथ का लेकर भी यहाँ स्टडी कर सकते हैं। रेगुलरिटी के साथ आप वहाँ पर जाकर स्टडी कर सकते हैं। मेरी लाइव क्लासेस भी होती हैं अनअकैडमी में, तो आप अगर चाहें तो टारगेट Sarkari Naukri का रेफरल कोड वहाँ इस्तेमाल करके 10% का डिस्काउंट वहाँ मिल जाएगा उन कोर्सेज़ पर। और आपको और अधिक जानकारी चाहिए तो nine seven one seven double eight seven double eight one पर मुझे मैसेज करके इनकी जानकारी ले सकते हैं इन कोर्सेज़ की। अगर लिटरली आपको UPTET C TET qualify करना है तो बहुत रेगुलर वे में यहाँ पर तैयारी होती है। चलिए शुरुआत करते हैं अपने इस टॉपिक की। देखिए, भारत में जो कृषि होती है, कृषि पर कितने लोग आधारित हैं, मतलब भारत में जो कृषि में संलग्न, संलग्न जितने भी व्यक्ति हैं उनका परसेंटेज में अगर आप देखोगे 2011 की सेंसस के अनुसार तो 54% भारत की जनसंख्या कृषि कार्य में संलग्न है। इसका मतलब भारत जो है कृषि पर आधारित है और 47% एरिया भारत का, भारत का 47% भौगोलिक एरिया कृषि के काम में आता है। तो लगभग हम कह सकते हैं 50% पॉपुलेशन, 50% लैंड इंडिया की कृषि में यूज़ होती है। विश्व में सबसे ज़्यादा कृषि वाला क्षेत्र कौन सा है? सबसे ज़्यादा मतलब एरिया कृषि के लिए एग्रीकल्चर लैंड है अमेरिका का, उसके बाद इंडिया का आता है सेकेंड नंबर पे। अब देखेंगे भारत में जो कृषि होती है उसका पैटर्न क्या है। भारत में जो कृषि होती है वो सीजनल होती है, यानी सीज़न के हिसाब से भारत में खेती की जाती है। तो तीन तरह की फसलें होती हैं भारत के अंदर। रबी क्रॉप है, सबसे पहली रबी क्रॉप है, खरीफ है, फिर जायद है। रबी की फसल, खरीफ की फसल, जायद की फसल। तो रबी की फसल जो है ये किस महीने में बोई जाती है? ये एक्चुअली जब सर्दियाँ शुरू होती हैं, विंटर सीजन में ये बोई जाती हैं। अक्टूबर और नवंबर के महीने में बोई जाती हैं रबी की फसलें।
मार्च और अप्रैल में इनको काट लिया जाता है। मार्च अप्रैल में पक्के तैयार हो जाती हैं, जैसे गेहूँ वगैरह। अभी डिस्कस करेंगे इन कौन कौन सी फसलें होती हैं, क्योंकि वो भी क्वेश्चन बन चुका है। ओवरऑल क्वेश्चन शुरुआत में यहाँ से आपको ये नज़र आता है कि खरीफ की फसलें किस सीज़न में बोई जाती हैं। बारिश का जब मौसम होता है, बारिश के मौसम में अक्टू अक, जुलाई और जून में, जून जुलाई में ये फसलें बोई जाती हैं। रेनी सीज़न में, वर्षा के मौसम में ये फसलें बोई जाती हैं और ये अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती हैं। ऐसे ही जायद की फसलें जो होती हैं समर सीज़न में यानी गर्मी में बोई जाती हैं और जून में जो एक तरीके से क्या है, मार्च में बो करके इनको जून में काट लिया जाता है। अब देखेंगे ये फसलें कौन कौन सी होती हैं। चलिए ये देखिए ये फसलें, अब पहले रबी की फसलें देखते हैं, रबी में कौन कौन सी फसलें आती हैं। तो रबी की फसल है जैसे गेहूँ। गेहूँ कब बोया जाता है? अक्टूबर नवंबर में, यानी नेक्स्ट मंथ में ये नव, अक्टूबर नवंबर में गेहूँ सर्दियों में बो दिया जाएगा। और इसके साथ में और कौन की कौन कौन सी फसलें बोई जाती हैं रबी में? सरसों, चना, मटर, आलू, पोटैटो, मतलब जौ, बारले वगैरह, ये सब जो है रबी की फसलें हैं और ये अक्टूबर नवंबर यानी सर्दी में बोई जाती है और ये पककर तैयार हो जाती हैं, फसल तैयार हो जाती है, मार्च अप्रैल तक इनको काट भी लिया जाता है। तो सवाल ऐसे आएगा कि इनमें से कौन सी फसल रबी की है, तो ऐसे पूछ लेगा गेहूँ किसकी फसल है, रबी की, खरीफ की या जायद की, या सरसों किसकी फसल है, रबी की, खरीफ की या जायद की, या ऐसे पूछ लेगा रबी की फसल किस महीने में बोई जाती है, ऐसे पूछ सकता है क्वेश्चन। तो सारे क्वेश्चन आपके सामने हैं, सारे के सारे पॉइंट आपके सामने हैं, अब मिस नहीं होना चाहिए। खरीफ की फसल देखिए, खरीफ की फसल कौन कौन सी होती है? चावल, पैडी, ज्वार, बाजरा, मक्का, कपास, कॉटन, मूंगफली, सोयाबीन, रागी, ये सब बोई जाती हैं जून जुलाई में और इनको अक्टूबर नवंबर में इनको काट लिया जाता है इन फसलों को। तो अक्टूबर अभी चावल की खेती तैयार होगी, पैडी धान जो होंगे वो तैयार है और अक्टूबर नवंबर में इसको काट लिया जाएगा। और इसके साथ में मक्का, जूट वगैरह ये सारी की सारी फसलें खरीफ की फसलें होती हैं। तो इन पर जो क्वेश्चन है अब तो आपका नहीं छूटना चाहिए, आई थिंक मुझे लगता है। जायद की फसलें देख लीजिए, जितनी भी हरी पत्तेदार सब्जियां होंगी, जैसे अभी खीरा है, खीरा, तरबूज, खरबूजा, मूंग, उड़द, ये मार्च के महीने में आप देखते हो गर्मियों में ये बोई जाती हैं और जून के महीने में आप इनको खाने भी लगते हो, मतलब ये मार्केट में आ जाती हैं आपको आपके सेवन के लिए। मतलब खीरा जैसे तरबूज, ककड़ी वगैरह ये सब कब हैं? गर्मियों में जून के महीने में ये मिल जाती हैं, आसानी से अवेलेबल होती हैं। नेक्स्ट वन चलिए अब बात करेंगे चावल की, बात करते हैं पैडी की। भारत की अगर मुख्य फसलों की आप बात करोगे ना, भारत की जो मेन क्रॉप है वो दो हैं, एक है गेहूं और एक है चावल। अगर आप बात करोगे कि सबसे ज़्यादा भारत में किस फसल का उत्पादन किया जाता है, तो भारत में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन किया जाता है, उसके बाद सेकंड नंबर पर गेहूं का, ध्यान रखेंगे। तो अब सवाल यहाँ से ऐसे बनेगा कि विश्व में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है, या विश्व में चावल के उत्पादन में दूसरे नंबर पर कौन है। अब एक और सवाल ऐसे बनता है कि भारत में चावल का, भारत में सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला चावल का कौन सा देश है, यानी भारत में चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, नॉट देश, सॉरी। तो भारत में चावल का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, या दूसरे नंबर पर कौन सा राज्य आता है, तीसरे पर कौन सा, इस तरह से। तो चावल के उत्पादन में विश्व में जो प्रथम देश हैं वो लिखेंगे, यहाँ पर लिखे हुए हैं। और भारत में जो प्रथम राज्य है, प्रथम राज्य का मतलब भारत में सबसे ज़्यादा जो चावल प्रोड्यूस करने वाला राज्य है उनको यहाँ लिखेंगे। तो आपके सामने नज़र आ रहा है आपको world largest producer of rice in world city कौन सा है। तो विश्व में सबसे ज़्यादा जो चावल का उत्पादन करता है वो देश है चीन, और सेकेंड नंबर पर दूसरा देश है भारत। यानी विश्व में प्रथम जो चावल का उत्पादन करता है, सबसे ज़्यादा जो उत्पादन करता है चीन करता है, उसके बाद हम भारत, ठीक है, सेकंड नंबर। अगर भारत में राज्यों की बात करोगे, भारत का कौन सा राज्य है जो सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन करता है हर साल, तो पश्चिम बंगाल है। पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा चावल उगाया जाता है या बोया जाता है या यूज़ किया जाता है, उसको खाया जाता है। उत्तर प्रदेश में सेकंड नंबर पे आता है, भारत में दूसरा सबसे बड़ा राज्य है जो चावल का उत्पादन करता है। ऐसे ही तीसरा है पंजाब, चौथा है आंध्रा। अब पश्चिम बंगाल में इतना क्यों होता है? जो तीनों फसलें अभी हमने पढ़ी थी, रबी, खरीफ, जायद, पश्चिम बंगाल में क्या होता है, एक साल में इन तीनों सीजन में जो है, इन तीनों सीजन सीजन में तीन फसलों में जो है केवल और केवल चावल का ही उत्पादन किया जाता है। चावल ही बोया जाता है वहाँ तीनों सीजन में, रबी में, खरीफ में, जायद में, पूरे साल वहाँ चावल ही बोया जाता है। इसलिए चावल के प्रोडक्शन में पश्चिम बंगाल आगे है। तो ये तीन चावल की किस्में हैं, अमन, ओंस, बोरो, जो बोई जाती हैं। नेक्स्ट वन देखिए गेहूँ। गेहूँ के उत्पादन में अगर सबसे सर्वाधिक गेहूँ के उत्पादन में सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश विश्व में कौन आता है? चीन ही आता है, दूसरे नंबर पर भारत। तो गेहूँ और चावल में हम फर्स्ट सेकंड नंबर पे हैं, पहले नंबर पे चीन है और दूसरे नंबर पे भारत है प्रोडक्शन में। भारत में सबसे ज़्यादा गेहूँ कौन सा राज्य प्रोड्यूस करता है, कौन सा राज्य उत्पादन करता है गेहूँ का? तो उत्तर प्रदेश भारत में सबसे ज़्यादा गेहूँ को प्रोड्यूस करता है। सेकंड नंबर पर पंजाब आता है, थर्ड पे मध्य प्रदेश और फोर्थ पर हरियाणा। एंड नेक्स्ट वन देखिए, जो भारत की मुख्य फसलें मैंने बताई, पहले नंबर पर गेहूँ चावल आता है, दूसरे नंबर पर आती है गेहूँ। एंड नेक्स्ट वन मक्का। तो मक्का के उत्पादन में भारत में प्रथम राज्य कर्नाटका है, इसको फर्स्ट यहाँ करेंगे और सेकंड यहाँ करेंगे। तो भारत में प्रथम राज्य जो मक्का में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है वो है कर्नाटका और सेकंड नंबर पे आंध्रा है। और विश्व में सबसे ज़्यादा मक्का अगर कोई प्रोड्यूस करता है तो मक्का कौन प्रोड्यूस करता है? वो यूएसए, अमेरिका करता है सबसे ज़्यादा मक्का का प्रोडक्शन। नेक्स्ट देखिए, और मक्का का प्रोडक्शन यहाँ पर ये कैटल्स के लिए होता है, यहाँ जो पशुपालन होता है पशुओं के लिए ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और वहाँ पेट्रोल में इसको, इस मक्का से ही जो इथेनॉल बनाकर पेट्रोल में, डीजल में इसको इस्तेमाल किया जाता है, पेट्रोल में इस्तेमाल किया जाता है। कॉफ़ी का उत्पादन देखिए, भारत में कॉफ़ी का उत्पादन करने वाला सबसे बड़ा राज्य है, या भारत में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? कर्नाटक है। और किस्में जो है रोबस्टा और अरेबिका, ये दो तरह की कॉफ़ी की किस्में हैं, वैरायटी हैं जो कर्नाटक में पैदा होती हैं। विश्व में ब्राज़ील है सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन करने वाला देश। कॉफ़ी के बागानों को वहाँ कहा जाता है फजेंडा।
इसको भी याद रखेंगे तो सारे क्वेश्चंस याद रखने। कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है भारत में? तो भारत में ये कपास की खास बात है, कपास काली मिट्टी में उगता है और काली मिट्टी के लिए महाराष्ट्र फेमस है। तो महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा कपास उगाई जाती है, कॉटन सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में होती है, सेकंड नंबर पे गुजरात आता है। विश्व में अगर देखोगे सबसे ज़्यादा कॉटन होती है चाइना में और भारत में होती है सेकंड नंबर पर। यानी विश्व में कॉटन कपास का सबसे बड़ा उत्पादक देश चाइना है, विश्व में कपास का सबसे बड़ा दूसरा उत्पादक देश भारत है। और देखिए रबड़, रबड़ को देखिए भारत में सबसे ज़्यादा रबड़ किस राज्य में होती है? केरल में, और दूसरे नंबर पे तमिलनाडु में। विश्व में प्रथम देखिए तो पहला है थाईलैंड में सबसे ज़्यादा रबड़ होती है, इंडोनेशिया में दूसरे पर और थर्ड में भारत में। तो केरल की वजह से ही भारत में थर्ड नंबर पर आता है विश्व में ये। नेक्स्ट वन चलिए, गन्ना देखिए, शुगर केन। गन्ना विश्व में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है ब्राज़ील में, उसके बाद भारत में, उसके बाद क्यूबा में। क्यूबा को कहा जाता है sugar bowl of the world, sugar bowl of the world. विश्व में चीनी का कटोरा किसको कहा जाता है? क्यूबा देश को चीनी का कटोरा। ये क्षेत्रफल में बहुत छोटा देश है, क्षेत्रफल में बहुत छोटा देश, लेकिन प्रोडक्शन इसका भी काफ़ी हाई होता है, इसलिए इसी के नाम पर इसी को हम क्या कहते हैं? Sugar bowl of the world. यानी विश्व में चीनी का कटोरा कौन सा देश है? क्यूबा है। भारत में प्रथम, भारत में सबसे ज़्यादा गन्ना होता है उत्तर प्रदेश में और महाराष्ट्र में। फर्स्ट सेकंड लिखे हैं मतलब उसमें सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर होगा, जिसके आगे सेकंड लिखा है वो सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर होगा। तो भारत में प्रथम राज्य जो चाय के मामले में है, भारत में सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन असम में किया जाता है, उससे उसके बाद सेकंड नंबर पे, दूसरे नंबर पे आता है पश्चिम बंगाल। विश्व में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन चाय का होती है चीन में और दूसरा होता है भारत में दूसरे नंबर पर। भारत में अगर चाय देखोगे दो तरह की चाय होती है, एक होती है ब्लैक टी, दूसरी होती है ग्रीन टी। तो भारत जो जाना जाता है वो ब्लैक टी के लिए जाना जाता है। भारत में सबसे ज़्यादा ब्लैक टी होती है, काली चाय होती है, और ग्रीन टी आप जो देखते हैं वो चाइना फेमस है। चाइना में प्रोडक्शन होता है किसका? सबसे ज़्यादा ग्रीन टी का, और ब्लैक टी का होता है भारत में। अब चलिए कुछ क्रांति आपको पढ़नी है। रेवोल्यूशंस हुई थी, जैसे हरित क्रांति को आप ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं, क्वेश्चंस आपने सुने होंगे इनके नाम पे, श्वेत क्रांति, व्हाइट रेवोल्यूशन, नीली क्रांति, ब्लू रेवोल्यूशन। अब इन पे देखिए क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। सवाल आता है कि हरित क्रांति किससे संबंधित है या हरित क्रांति इनमें से किस के उत्पादन से संबंधित है? Green revolution is related with, तो यह है खाद्यान्न उत्पादन से। खाद्यान्न में भी क्या, फूड ग्रेन्स जो होती हैं, फूड ग्रेन प्रोडक्शन, मतलब गेहूँ और धान के प्रोडक्शन से रिलेटेड थी ये क्रांति। अभी डिटेल में थोड़ा डिस्कस करेंगे, पहले इनको देख लो किस किस से रिलेटेड है। श्वेत क्रांति होती है ये व्हाइट रेवोल्यूशन, दूध का रंग होता है सफ़ेद, तो इसको आप याद कर सकते हैं दुग्ध उत्पादन से या मिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड होती है कौन सी? श्वेत क्रांति। नीली क्रांति की बात करोगे आप, ये blue revolution, blue revolution related होती है मछली उत्पादन से, फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड होती है ये नीली क्रांति। और गुलाबी क्रांति होती है प्याज के उत्पादन से और प्रॉन, प्रॉन का मतलब होता है झींगा, झींगा मछली होगी, पीली क्रांति या येलो रेवोल्यूशन होती है ऑयल सीड जो तिलहन वाले फसल होती हैं उनसे। काली क्रांति होती है पेट्रोलियम यानी पेट्रोलियम के उत्पादन से। और धूसर क्रांति या ग्रे रेवोल्यूशन होती है फर्टिलाइजर्स जो उर्वरक उर्वरक होते हैं, खाद होते हैं, खाद के उत्पादन से। यानी देश के अंदर इन सभी क्रांति कब होती है? क्रांति तब मानते हैं हम, मान लीजिए किसी भी प्रोडक्शन को अगर हम कर रहे हैं या किसी भी चेंज में अचानक से सडन चेंज आके उसका मास प्रोडक्शन होता है, तो यही होती है हमारी क्रांतियाँ, ठीक है। तो हमने उर्वरक हो, पेट्रोलियम हो, जब ये जब जब ये क्रांतियाँ लागू की गई हैं तो देश में इन सब का प्रोडक्शन बहुत अच्छे लेवल पर बढ़ा है, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन हुआ है। रजत क्रांति होती है, सिल्वर क्रांति। आपने अंडा है, अंडे का प्रोडक्शन कह लीजिए या फिर मुर्गियों का प्रोडक्शन, ठीक है, मुर्गियों का उत्पादन या मुर्गी पालन से रिलेटेड है कौन सी क्रांति? रजत क्रांति या सिल्वर क्रांति, सिल्वर रेवोल्यूशन। सुनहरी क्रांति गोल्डन रेवोल्यूशन है बागवानी से, हॉर्टिकल्चर, इसमें आपके फल आएंगे, फलों के उत्पादन के लिए जानी जाती है सुनहरी क्रांति। अब इन क्रांतियों को देखते हैं थोड़ा सा डिटेल में। पहली क्रांति की बात करेंगे हरित क्रांति, ग्रीन रेवोल्यूशन। हमारे देश के अंदर साल 1965 की बात है ये, उसमें जो है अकाल पड़ा था देश में और देश में खाने तक के लिए गेहूं तक अवेलेबल नहीं था, तो बहुत बड़ी भारी संकट से जूझ रहा था हमारा देश। तभी जो है ग्रीन रेवोल्यूशन को अपनाया गया और भारत में ग्रीन रेवोल्यूशन लाने वाले जो व्यक्ति थे वो कौन थे? M S Swaminathan. Bharat में हरित क्रांति या ग्रीन रेवोल्यूशन लाने वाले व्यक्ति कौन थे? M S Swaminathan. तो ग्रीन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड हुआ? खाद्यान्न से। खाद्यान्न में किस खाद्यान्न से? गेहूं से, साथ में इसके एडिशनल धान से, चावल से, ठीक है। और ये जो शब्द है हरित क्रांति शब्द को गढ़ा था किसने? विलियम गॉड ने ये शब्द दिया था। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत तो हुई थी साल उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी हरित क्रांति की शुरुआत। ये क्वेश्चन बन चुके हैं। अगर विश्व में वर्ल्ड लेवल पर आप बात करोगे इस हरित क्रांति को चलाया किस व्यक्ति ने था, तो विश्व में हरित क्रांति का जनक या शुरू करने वाला व्यक्ति था नॉर्मन, नॉर्मन बोरलॉग। तो विश्व में father of, father of green revolution in the world कहेंगे नॉर्मन बोरलॉग, बोरलॉग को, और father of green revolution in India कहेंगे एम एस स्वामीनाथन को। दोनों क्वेश्चन अलग-अलग बन चुके हैं, इनको ख्याल रखिएगा कौन से वर्ल्ड के हैं कौन से इंडिया के हैं। तो उस वक्त भारत में मैक्सिको में जो है ग्रीन रेवोल्यूशन हुई थी, तो वहाँ मास प्रोडक्शन हुआ था बहुत लार्ज स्केल पे, किसका? गेहूं का। तो भारत में मैक्सिकन गेहूं को लाया गया और मैक्सिकन गेहूं की जो प्रजातियां थी, जो किस्म थी, वो थी कल्याणी सोना और सोनालिका। इन दो को ला करके जो है इंडिया में उत्पादन किया गया। तो इंडिया में तब से लेकर के आज तक गेहूं की कोई ऐसी किल्लत नहीं है, बहुत अच्छा प्रोडक्शन होता है अच्छे लेवल पर। और विश्व में हम सेकंड नंबर पर हैं गेहूं के उत्पादन में, इवन चावल के उत्पादन में भी। तो तब से लेकर आज तक इंडिया कॉन्टीन्यूसली कभी भी पीछे नहीं रहा है गेहूं के उत्पादन, या कभी भी गेहूं की कमी नहीं रही है भारत में। तो खाद्यान्न उत्पादन से रिलेटेड या गेहूं चावल से रिलेटेड कौन सी क्रांति होगी? हरित क्रांति। अगली है श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति रिलेटेड है दुग्ध उत्पादन से या मिल्क प्रोडक्शन से, दूध के उत्पादन से। तो ये क्रांति हुई थी साल 1970 में। क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो सवाल आया कि 1970 में ऑपरेशन फ्लड जो चलाया गया था वो किससे संबंधित था? तो ऑपरेशन फ्लड जो था वो संबंधित किससे था? श्वेत क्रांति से और दुग्ध उत्पादन से या मिल्क प्रोडक्शन से। ऑपरेशन फ्लड के नाम से आप समझ सकते हो कि कहीं बाढ़ से रिलेटेड तो नहीं है, किसी किसी राज्य में बाढ़ आई उससे, ये गलत हो जाएगा। तो ये ऑपरेशन फ्लड 1970 में आया था, ये इसको चालू किया गया था और ये किससे रिलेटेड था? मिल्क प्रोडक्शन से। श्वेत क्रांति के जनक किसको कहा जाता है भारत में? भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन है? वर्गीस कुरियन है। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने भारत में जो दुग्ध उत्पादन के लिए, दूध उत्पादन के लिए करने वाली सबसे बड़ी जो कंपनी आप सुनते हैं अमूल, अमूल की स्थापना इन्होंने ही की थी। अमूल का फुल फॉर्म आपसे पूछा जाता है आनंदा मिल्क यूनियन लिमिटेड। और फादर ऑफ व्हाइट रेवोल्यूशन कौन है? वर्गीस कुरियन, याद रखेंगे। नीली क्रांति, अगली क्रांति है नीली क्रांति, तो ये मत-, मत्स्य या फिर मछली प्रोडक्शन या फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड है। तो भारत में जो मछलियाँ होती हैं दो तरह की होती हैं, एक तो होती है कोस्टल फिश या मरीन फिश जो समुद्री फिश होती हैं, और कुछ होती हैं इनलैंड फिश जो फ्रेश वाटर में होती हैं, ठीक है, झीलों वगैरह में कह सकते हैं। तो भारत में सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला राज्य, जो कोस्टल फिश मरीन फिश होती है ना, जो समुद्री फिश होती है, उनमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करने वाला राज्य कौन सा भारत का? तो गुजरात में सबसे ज़्यादा मछलियाँ होती हैं, ये मछलियों का प्रोडक्शन होता है। सेकंड नंबर पर केरल में, और वो भी कौन सी? मरीन वाली है। अगर इनलैंड की बात करोगे, जो भारत के अंदर मेन लैंड एरियाज में जो होती हैं, समुद्र वाली नहीं, तो भारत में सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में होती हैं और सेकंड में आती हैं पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट देखिए, और अगर विश्व में देखोगे इनका, विश्व में इनका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन मरीन वाली का तो चीन करती है, चीन करता है, और पेरू करता है, इंडिया करता है। और विश्व में अगर देखोगे जो कोस्टल सॉरी इनलैंड वाला, इनलैंड में चीन ही करता है और सेकंड नंबर पे भारत आता है। तो भारत जाना जाता है किस तरह की मछली प्रोडक्शन के लिए? फ्रेश वाटर के लिए, फ्रेश वाटर प्रोडक्शन के लिए और इनलैंड फिश के प्रोडक्शन के लिए। आपने देखा होगा आंध्र, आंध्र प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट। नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट को हम क्या कहते हैं? Shrimp capital of India. यहाँ सबसे ज़्यादा झींगा मछली का उत्पादन किया जाता है। नेल्लोर जिले को भारत की झींगा मछली का उत्पादन, सॉरी झींगा मछली की राजधानी भी कहा जाता है, इसको याद रखेंगे। चलिए, तो ये हो गए हमारे प्रोडक्शंस जो रिलेटेड थे, मेन मेन जो आपको बताने थे वो यही हैं। तो ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा, और जिनको भी प्लस सब्सक्रिप्शन चाहिए वो एक्चुअली यहाँ पर मुझे मैसेज कर सकते हैं या मुझसे जान सकते हैं इन सभी के बारे में। कोई भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको रेगुलरिटी ज़रूर मेंटेन करनी है, तो वो आप अनअकैडमी प्लस में डेली लाइव क्लासेस होती है, डेली कम से कम पंद्रह से बीस लाइव क्लासेस डेली आपको मिलेंगी। आप वहाँ चूज़ कर सकते हैं अपने मनपसंद के एडुकेटर्स को। Thank you so much.